हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे शरीर को तरोताज़ा कर देने वाला ये हेल्दी शरबत। गर्मी बहुत तेज पड़ रही है तो इस समय हमारे शरीर को ठंडक प्रदान करने वाले इस शरबत को हमें ज़रूर बनाकर पीना चाहिए। ये शरीर को ठंडक प्रदान करने के साथ साथ थकान और कमजोरी भी दूर करता है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे एक चौथाई कप bhunaa Hua chana. यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप bhunaa Hua chana लिया है। चना हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस चने को मैंने बिना छिलका निकाले ऐसे ही लिया है। आप चाहें तो इसके छिलके भी निकाल सकते हैं। तो इसे हम डाल लेंगे एक मिक्सर जार में। साथ ही इसमें डालेंगे एक हरी मिर्ची। अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्ची को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम कुछ पुदीने की पत्तियाँ डालेंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे। सभी चीज़ों को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच काला नमक डालेंगे और साथ ही एक चम्मच इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। अब इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर इसमें डालेंगे हम एक कटोरी दही। मैंने यहाँ पर एक कटोरी दही लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह पर दो कटोरी मठा ले लें और साथ ही इसमें उसी कटोरी से एक कटोरी पानी डालेंगे और इसे मिक्सी में एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे। दही और चना दोनों ही हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है, इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए। और गर्मियों में ये हमारे शरीर को ठंडक भी देते हैं, साथ ही थकान और कमजोरी को भी दूर करते हैं। तो इसे हमें ज़रूर किसी न किसी तरह खाना ही चाहिए। तो अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल लेंगे और साथ ही इसे सर्व करने के लिए ग्लास में डालेंगे कुछ आइस क्यूब। अब इसमें जो हमने चना और दही का मिश्रण बनाया था उसे भी इसमें डाल लेंगे और ऊपर से भुने हुए जीरे के पाउडर से इसे गार्निश कर लेंगे। ये तैयार हो गया हमारा शरीर को ठंडक देने वाला bhune Hue chane और दही का शरबत। इसे आप masala Sattu chaas भी कह सकते हैं और ये गर्मियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो इसे हमें ज़रूर बनाकर पीना चाहिए।